Guys welcome to my channel. तो डॉग को लेकर एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ सामने आया है। मुझे लगा कि चलो इस बात को आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। तो आप लोग पूरा वीडियो देखिए, मैं बताती हूँ। और आप लोग खुद ही मिलाइएगा कि जो लोग डॉग पालते हैं वो हमेशा खुश रहते हैं औरों के अलावा। और जो अगर आप कहीं उदास होके बैठे हो तो आपका डॉग आपके पास जाके सूंघने लगेगा, चाटने लगेगा, चक्कर लगाने लगेगा, आपको कभी भी अकेला नहीं छोड़ेगा। और अगर उसको डांट भी दो तो पल भर के लिए कहीं बैठ जाएगा और फिर आपके पास ही आके वो इधर उधर बैठेगा। मतलब आपको हमेशा ये एहसास दिलाते रहता है कि वो भी फैमिली के मेंबर ही है। और जर्मन शेफर्ड की बात कहें तो वो तो सबसे नंबर वन डॉग है मेरी माने तो, क्योंकि मैंने तो पाल रखा है और मुझे पता है कि किस तरह का कारनामा करते रहता है और इसकी छोटी छोटी बातें ही हमको हमेशा हंसाती रहती है। और जो गुड न्यूज़ है वो मैं आज आप लोग को अभी बता रही हूँ, टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। तो आप लोग भी सुनिएगा और सही लगे तो कमेंट कीजिएगा। तो रिसर्च में सामने आया, मुझे न्यूज़ के द्वारा पता चला, तो सोचा कि चलो बताती हूँ। तो जो लोग डॉग पालते हैं उनमें औरों के अलावा हार्ट अटैक की संभावना बहुत हद तक कम जाती है, ऐसा मैंने सुना तो सोचा कि चलो आप लोग को भी बताती हूँ। आप लोग को क्या सही लगता है? और भी सुना कि अगर जो नहीं पाले हुए हैं उनके अलावा जो पाले हुए हैं उनके दोनों में ज़्यादा एनर्जी में रहते हैं जो लोग डॉग पाले हुए हैं। अगर कहीं बाहर से आइए थके हारे, डॉग ऑनर को देखिए आते ही देख डॉग उन पे उछलता है, कूदता है, चाटने लगता है और डॉग ऑनर अपने डॉग को देख के सारी थकानें भूल जाता है पल भर में। तो ऐसे ही छोटी छोटी बातें हैं डॉग की जो डॉग ऑनर को हंसाते रहता है और स्वस्थ रहने के भी काम आता है। ऐसा अब पता चला, ये सब पता लगा के मैंने डॉग को नहीं लिया था, लेकिन अब धीरे धीरे पता चल रहा है। तो चलो एक अच्छी बात है और जो लोग लेना चाह रहे हैं वो अब देर मत कीजिए, ले ही लीजिए। और जिनको कुत्ता बिल्ली अब तक नहीं पसंद आ रहा था, मुझे लगता है मेरी वीडियो देखने के बाद वो भी लेना चाहेंगे डॉग को।
तो चलिए किसी की बात <laughs> सुनकर ही सही ले ही लीजिए, आप भी खुश रहिए। हम तो खुश हैं ही अपने डॉग को पाल के, उसको खाना खिला के। और अभी खा रहा है दही चावल। दही बहुत ही फेवरेट है इसका। और चिकन भी खाता है, मटन नहीं पचता है मेरे डॉग को। क्या आप लोग अपने डॉग को मटन देते हो? कमेंट कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा।